T20world cup का बिगुल बज चुका है और कुछ ही दिनों में मार्की इवेंट का महामुकाबला भी खेला जाना है। 23 अक्टूबर यानी अगले रविवार को ऐतिहासिक मेलबर्न क्रिकेट स्टेडियम में क्रिकेट जगत की सबसे बड़ी राइवलरी में एक नया अध्याय जुड़ने वाला है। भारत और पाकिस्तान दोनों ही शानदार टीमों के बीच एक जबरदस्त मुकाबला होने के पूरे आसार हैं और इस मुकाबले को जीतकर दोनों ही टीमें अपने अभियान को एक अच्छे नोट पर शुरू करने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाते नजर आएंगे। एक तरफ टीम इंडिया की मजबूत बल्लेबाजी होगी तो दूसरी तरफ पाकिस्तान की घातक गेंदबाजी। ऐसे में बैट वर्सेस बॉल के इस कॉन्टेस्ट में बाजी कौन मारेगा, ये देखना दिलचस्प होगा। तो इस वीडियो में जानते हैं आखिर भारत और पाकिस्तान के वर्ल्ड कप स्क्वाड की क्या है ताकत और क्या है कमजोरी, कौन सी टीम का पलड़ा इस मुकाबले में हो सकता है भारी। दोस्तों, एक बार फिर भारत और पाकिस्तान की जंग वर्ल्ड कप में होने जा रही है, लेकिन इस दफा मुकाबला कांटे का रहने वाला है। जिस तरीके से पहले भारत वर्ल्ड कप में पाकिस्तान को आसानी से हरा देता था, बीते एक साल में पाकिस्तान ने भी अब भारत को हराना शुरू कर दिया है। पिछले t20worldcup के बाद एशिया कप में भी पाकिस्तान में एक मुकाबले में भारत को मात दी है और इसी को ध्यान में रखते हुए इस बार मेलबर्न क्रिकेट ग्राउंड में भारत और पाकिस्तान के बीच एक जबरदस्त जंग देखने को मिल सकती है। वैसे भी दोनों ही टीमों के लिए ये इस टूर्नामेंट का पहला मुकाबला होगा और कोई भी टीम हार के साथ टूर्नामेंट का आगाज नहीं करना चाहेगी। इसी वजह से मुकाबले में दोनों ही टीमों से अच्छी खासी टसल देखने को मिल सकती है। अगर एक नजर भारत और पाकिस्तान की टीमों पर डालें तो इसमें कोई शक नहीं है कि भारतीय टीम की बल्लेबाजी पाकिस्तान के मुकाबले काफी ज्यादा मजबूत है और भारत के पास पाकिस्तान के मुकाबले कई बड़े नाम मौजूद हैं। rohitsharma, KL Rahul, viratkohli और suryakumaryadav इतनी मजबूत टॉप फोर इस टूर्नामेंट में शायद ही किसी टीम के पास होगी। इसके अलावा हार्दिक पांड्या और दिनेश कार्तिक भी काफी शानदार फॉर्म में चल रहे हैं। दूसरी तरफ पाकिस्तान का मिडिल ऑर्डर उनकी सबसे बड़ी कमजोरी बना हुआ है। ऊपर से बाबर और रिजवान को छोड़कर पाकिस्तान में कोई भी ऐसा नाम नहीं है जो भरोसा देता हो। उनकी टीम में शान मसूद, हैदर अली, इफ्तिखार अहमद और आसिफ अली को मिडिल ऑर्डर में आजमाया जा रहा है, लेकिन अभी तक इनमें से कोई भी अपना प्रभाव छोड़ने में कामयाब नहीं हो सका है। पाकिस्तान की पूरी बल्लेबाजी सिर्फ बाबर और रिजवान के इर्द गिर्द ही घूमती है। ऐसे में अगर पावर प्ले में पाकिस्तान को शुरुआती झटके लग जाते हैं तो उनके लिए मुश्किलें खड़ी हो सकती हैं। हालांकि जहां पर बल्लेबाजी पाकिस्तान की कमजोरी है तो वहीं पर टीम इंडिया की गेंदबाजी चिंता का विषय बना हुआ है। जसप्रीत बुमराह के बाहर होने से भारतीय टीम को काफी बड़ा झटका लगा है। हालांकि ये उम्मीद की जा रही है कि मोहम्मद शमी या सिराज में से कोई एक बुमराह की जगह लेगा, लेकिन बुमराह को रिप्लेस करना किसी के लिए भी इतना आसान नहीं रहने वाला है। ऊपर से हालिया समय में डेथ ओवर में भारतीय टीम की गेंदबाजी ने काफी स्ट्रगल किया है और यहीं पर पाकिस्तान को भारत के मुकाबले एज मिला हुआ है।
उनके लिए शाहीन अफरीदी की वापसी तय लग रही है और शाहीन के आने से पाकिस्तान की तेज गेंदबाजी काफी मजबूत नजर आएगी। शाहीन के साथ नसीम और हैरिस रऊफ की तिकड़ी तेज गेंदबाजी आक्रमण को काफी ज्यादा मजबूत बनाते हैं। वहीं पर शादाब खान और मोहम्मद नवाज की स्पिन बॉलिंग भी बीच के ओवर्स में विकेट चटका कर दे सकते हैं। ऐसे में ये कहना गलत नहीं होगा कि एक तरह से भारत की मजबूत बल्लेबाजी बनाम पाकिस्तान की शानदार गेंदबाजी के बीच भिड़ंत होने जा रही है। और अगर यहां भारतीय टीम के बल्लेबाजों ने पाकिस्तानी गेंदबाजों को संभाल लिया तो फिर टीम इंडिया के जीतने की उम्मीदें काफी ज्यादा बढ़ जाएंगी। लेकिन अगर टीम इंडिया को शुरुआती झटके एक बार फिर लग गए तो फिर पिछले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप की कहानी एक बार फिर दोहराई जा सकती है। ऐसे में मेन इन ब्लू को इस चुनौती से निपटने के लिए हर तरीके से तैयार रहना होगा। वैसे दोस्तों, आपके मुताबिक क्या टीम इंडिया पिछले टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में मिली हार का बदला पाकिस्तान से लेने में कामयाब हो पाएगी या नहीं? हमें अपनी राय नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। वीडियो अच्छी हो तो इसे लाइक जरूर करें।